Hello everyone, welcome back to my channel Let's Learn Everyone. मैं आप सभी का अपने चैनल पर एक बार फिर से स्वागत करती हूँ। आज के वीडियो में मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ कुछ ऐसे वर्ड्स जो लेटर M से स्टार्ट होते हैं। सभी वर्ड्स के सिनोनिम्स और एंटोनिम्स भी मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ इस वीडियो में। तो करते हैं अपनी वीडियो को स्टार्ट। उससे पहले रिक्वेस्ट है, प्लीज़ चैनल सब्सक्राइब कर लें अगर अभी तक नहीं किया है। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करें और शेयर करें। फर्स्ट वर्ड है मैग्नानिमस। मैग्नानिमस एक एडजेक्टिव है जिसका मतलब होता है दयालु, उदार या क्षमाशील, मतलब माफ़ कर देने वाला। सिनोनिम वर्ड्स हैं इसके generous, kind, merciful, charitable, unselfish, noble, selfless और फॉरगिविंग। एंटोनिम वर्ड्स हैं इसके पैटी, सेल्फिश और रिजेंटफुल, मतलब मतलबी या चिढ़ा हुआ। पैटी और सेल्फिश मतलबी और रिजेंटफुल मतलब चिढ़ा हुआ या नाराज़। He is a magnanimous leader who praises his opponents skills. वह एक उदार नेता है या क्षमा कर देने वाला नेता है या फिर दयालु नेता है जो अपने प्रतिद्वंदी मतलब जो कॉम्पिटिटर्स होते हैं उनकी योग्यता या एबिलिटी या स्किल्स को सराहता है या तारीफ़ करता है। नेक्स्ट वर्ड है मैग्नेट। मैग्नेट एक नाउन है जिसका मतलब होता है धनी, रईस, प्रभावशाली व्यक्ति, शक्तिशाली व्यक्ति या प्रसिद्ध व्यक्ति। This word is used specially for successful businessman. मतलब इस वर्ड को हम सफल व्यवसायियों यानी कि बिजनेसमैन के लिए यूज़ करते हैं। इसके सिनोनिम वर्ड्स होते हैं tycoon, industrialist, entrepreneur, baron, notable और फैट कैट। अपोजिट वर्ड्स हैं इसके अननोन, लोली, सबॉर्डिनेट और इंफीरियर। अननोन मतलब अप्रसिद्ध और बाकी तीनों वर्ड्स का मतलब है अधीन या छोटा। He was a magnate in fashion industry. वह फैशन उद्योग में एक प्रभावशाली व्यक्ति था। नेक्स्ट वर्ड है मैग्नीट्यूड। मैग्नीट्यूड एक नाउन है जिसका मतलब होता है किसी चीज़ का बड़ा आकार या मात्रा या उसका महत्व, अहमियत या विशालता। सिनोनिम वर्ड्स हैं इसके size, extent, amount, enormity, intensity, significance और इम्पोर्टेंस।
एंटोनिम वर्ड्स हैं इसके इनसिग्निफिकेंस, स्मॉलनेस, पैटीनेस और ट्रिवियलिटी, मतलब महत्वहीनता, छोटापन या तुच्छता। दो एग्जाम्पल हैं इसके। फर्स्ट एग्जाम्पल है the magnitude of COVID nineteen epidemic is frightening. COVID nineteen महामारी की विशालता या भयानकता भयानक है। मतलब कोविड नाइन्टीन इतनी बड़ी मात्रा में फैल रहा है कि जो भयानक है। सेकंड एग्जाम्पल है the magnitude of Newton's discovery in the field of physics can not be denied. भौतिकी के क्षेत्र में न्यूटन की खोज के महत्व को नकारा नहीं जा सकता। तो मैग्नीट्यूड मतलब आकार या महत्व। अगला वर्ड है मैमथ। मैमथ एक एडजेक्टिव है जिसका मतलब होता है विशाल या बहुत बड़ा। सिनोनिम्स हैं इसके जाइगेंटिक, ह्यूज, अनॉर्मस, कलोसल, इमेंस और मैसिव, मतलब विशाल या बहुत बड़ा। एंटोनिम वर्ड्स हैं इसके tiny, little, small, miniature, micro और अंडरसाइज्ड मतलब छोटा। He works for a mammoth sized organisation that has several branches all over the world. वह एक बड़े आकार की संस्था के लिए काम करता है जिसकी दुनिया भर में कई शाखाएं हैं। अगला वर्ड है मैंडेटरी। मैंडेटरी एक एडजेक्टिव है जिसका मतलब होता है अनिवार्य, अति आवश्यक या ज़रूरी। सिनोनिम वर्ड्स हैं इसके ऑब्लिगेटरी, कंपलसरी, नेसेसरी, असेंशियल और इम्पेरेटिव मतलब ज़रूरी या अनिवार्य। एंटोनिम वर्ड्स हैं इसके ऑप्शनल, वॉलेंट्री, अनफोर्स्ड, अननेसेसरी और नॉन कंपलसरी मतलब ऐच्छिक, वैकल्पिक या मनमर्जी का। दो एग्जाम्पल हैं इसके। एक एग्जाम्पल है the test includes a mandatory essay question. Test में एक अनिवार्य निबंध प्रश्न शामिल है। सेकंड एग्जाम्पल है it is mandatory for blood banks to test all donated blood for the virus. Blood बैंकों के लिए दान किए गए खून का वायरस टेस्ट करना ज़रूरी है। मतलब ब्लड बैंकों के लिए ये ज़रूरी है कि वो डोनेटेड ब्लड का टेस्ट करें कि उसमें वायरस तो नहीं है।
मैंडेटरी को एडजेक्टिव और नाउन दोनों तरह से यूज़ किया जा सकता है। Next word is malfunction. Malfunction एक वर्ब है जिसका मतलब होता है ख़राब हो जाना या सही से काम ना करना। सिनोनिम वर्ड्स हैं इसके crash, go wrong, fail, break down और एक्ट अप। एंटोनिम वर्ड्स हैं फंक्शन, वर्क और परफॉर्म, मतलब कार्य करना या काम करना। The fan has malfunctioned, पंखा ख़राब हो गया है या पंखा ठीक से काम नहीं कर रहा है। The fan has malfunctioned, तो मेलफंक्शन का मतलब ख़राब हो जाना या सही से काम ना करना। नेक्स्ट वर्ड है मेंटोर। मेंटोर एक नाउन है जिसका मतलब होता है गुरु, परामर्शदाता या अनुभवी। परामर्शदाता मतलब जो हमें सलाह देते हैं या हमें गाइड करते हैं। सिनोनिम वर्ड्स हैं इसके teacher, guide, instructor, educator, coach, trainer और काउंसलर। एंटोनिम वर्ड्स हैं इसके स्टूडेंट, लर्नर, डिसाइपल, प्यूपिल और ट्रेनी, मतलब शिष्य, अनुयायी या सीखने वाले। I need a mentor to improve my English. मुझे अपनी अंग्रेज़ी सुधारने के लिए एक गुरु की ज़रूरत है या एक अनुभवी व्यक्ति की ज़रूरत है। तो मेंटोर का मतलब होता है गुरु, परामर्शदाता या अनुभवी। नेक्स्ट वर्ड है मैंडेशियस। मैंडेशियस एक एडजेक्टिव है जिसका मतलब होता है झूठा, गलत, असत्य, नकली या जाली। सिनोनिम वर्ड्स हैं इसके lying, false, dishonest, deceitful, insincere, untrue, falsified और फ्रॉड्यूलेंट। एंटोनिम वर्ड्स हैं इसके ट्रू, ट्रुथफुल, कैंडिड, रिलायबल और ट्रस्टवर्दी, मतलब सत्य या सही। द जज clearly identified the mendacious witness presented by the lawyer of the defendant. जज ने प्रतिवादी मतलब विद्रोही पक्ष यानी कि दूसरा जो पक्ष होता है या दूसरी पार्टी जिसको हम बोलते हैं, उसके वकील द्वारा पेश किए गए झूठे गवाह को साफ पहचान लिया। तो मैंडेशियस का मतलब होता है झूठा, गलत, असत्य, नकली या जाली। नेक्स्ट वर्ड है मेले। मेले एक नाउन है जिसका मतलब होता है हाथापाई, धक्का मुक्की, लड़ाई या भगदड़। मतलब एक ऐसी भीड़ या ऐसे लोग जो जल्दबाजी में होते हैं और एक दूसरे को जल्दबाजी की वजह से हाथापाई करते हैं, मतलब धक्का मुक्की करते हैं, उन्हें किसी भी तरह उल्टा सीधा धक्का दे देते हैं। सिनोनिम वर्ड्स हैं इसके fray, fight, ruckus, fracas, brawl, और ट्यूमल्ट मतलब हाथापाई, धक्का मुक्की या लड़ाई झगड़ा या फिर भगदड़। एंटोनिम वर्ड्स हैं इसके कॉम्प्रोमाइज़, एग्रीमेंट, पीस और हारमनी। कॉम्प्रोमाइज़ और एग्रीमेंट मतलब समझौता, पीस मतलब शांति और हारमनी मतलब एकता या एकमत। We lost sight of each other in the melee. हम भगदड़ में एक दूसरे से दूर हो गए। तो मेले का मतलब हाथापाई या भगदड़। नेक्स्ट वर्ड है मैनिफोल्ड। मैनिफोल्ड एक एडजेक्टिव है जिसका मतलब होता है अनेक, विविध, बहुत या तरह तरह के या अलग अलग तरह के। सिनोनिम वर्ड्स हैं इसके मैनी, सेवरल, वेरियस, न्यूमरस और मल्टीपल। एंटोनिम वर्ड्स हैं वन, सोल, सिंगल और यूनिक मतलब एक या एकमात्र। I have manifold ideas to decorate my new house. मेरे पास अपने नए घर को सजाने के लिए कई सुझाव या योजनाएं हैं। तो मैनिफोल्ड का मतलब होता है अनेक, विविध, बहुत, तरह तरह के या अलग अलग तरह के।